फाइनली दोस्तों Indian Idol season 14 का Grand Finale हो चुका है और हमें मिल चुका है इस शो का एक नया विनर। अगर आप जानना चाहते हैं कि कौन हुए इस शो के विनर तो इस वीडियो को पूरा देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है realityshow wala के इस नए यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों I hope आप अच्छे होंगे और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि kisne jeeti Indian Idol season 14 की Trophy. सबसे पहले बात कर लेते हैं इस शो के जज की। तो हम आपको बता दें कि शो के तीन मुख्य जज जो थे उनका नाम था कुमार सानू, विशाल ददलानी और श्रेया घोषाल। चलिए बात कर लेते हैं कि Indian Idol season 14 में कौन-कौन से कंटेस्टेंट टॉप 6 में पहुंचे थे। तो सबसे पहला नाम इस टॉप 6 में से आता है पीयूष पनवर का। जी हाँ, हम आपको बता दें कि Piyush Panwar Indian Idol season 14 के टॉप 6 में थे। Indian Idol season 14 के टॉप 6 में से दूसरा नाम था आद्या शर्मा का और, अ, डे 1 से ही जिस दिन से आद्या का ऑडिशन हुआ था वो बहुत ही अच्छी कंटेस्टेंट थी और उनके हर एक सॉन्ग जजेस को बहुत पसंद आए थे। अगर बात करें Indian Idol season 14 की तीसरे कंटेस्टेंट की जो थे टॉप, जो थे टॉप 6 में, वो नाम था Subhadeep das का। दोस्तों हम आपको बता दें कि Subhadeep throughout this season बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देते आए हैं पर एपिसोड और इसी कारण उन्हें टॉप तक रखा गया। चलिए बात कर लेते हैं टॉप 6 में से चौथे कंटेस्टेंट की और ये चौथा कंटेस्टेंट का नाम है अंजना। दोस्तों शो देखते हुए बहुत हद तक लग रहा था कि अंजना ही होगी शो की विनर, because Anjana इससे पहले बहुत सारे रियलिटी शो में आ चुकी है और अच्छे लेवल तक जा चुकी है, तो मुझे भी लग रहा था कि इस शो की विनर अंजना ही होगी, बट ऐसा नहीं हुआ। चलिए बात कर लेते हैं टॉप 6 में से पांचवें कंटेस्टेंट की और इनका नाम है vaibhav gupta। दोस्तों जब ये शो शुरू हुई थी तो मेरी बात वैभव से हुई थी और वैभव बहुत पहले से ही Indian Idol में, अ, ऑडिशन देते आ रहे हैं। उन्होंने 3-4 सीजन का ऑडिशन दिया था और, और बहुत ही मेहनती लड़का था जो पहले भी सीजन में उसने ऑडिशन दिए थे, लेवल 3 तक आता था या स्टूडियो राउंड तक आता था, उससे आगे नहीं बढ़ पाता था। पर इस बार Indian Idol में बहुत ही अच्छा उन्होंने परफॉर्मेंस दिया है और इसी कारण वो टॉप 2 में भी आए थे। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं Indian Idol season 14 की टॉप 6 में से आखिरी कंटेस्टेंट यानी कि 6th contestant की और उनका नाम है Ananya pal। Ananya भी इससे पहले कई सारे रियलिटी शो में आ चुकी है और ऑडिशन वगैरह दे चुकी है। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कि कौन-कौन पहुंचे टॉप 2 में। तो दो कंटेस्टेंट जो कि बहुत ज़्यादा दावेदार थे Indian Idol season 14 के विनर बनने के, वो दो नाम था, एक वैभव का और दूसरा नाम था सुभदीप का। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि Indian Idol season 14 के टॉप 2 में पहुंचे Subhadeep das और vaibhav gupta। और बात करें इस शो के विनर की तो vaibhav gupta हुए Indian Idol season 14 के विनर और Subhadeep das हुए इस शो के फर्स्ट रनर अप। दोस्तों इसी के साथ Indian Idol season 14 खत्म हो गया और इस शो के नए विनर मिल चुके हैं और फिर से Indian Idol season का विनर एक बॉय ही हुआ। जी हाँ दोस्तों, बहुत पहले कभी एक लड़की हुई थी विनर, उसके बाद तो Indian Idol में कोई भी लड़की विनर हुई नहीं है। अगर आप पिछला कुछ सीजन Indian Idol का उठा के देख लें तो मोस्टली आपको बॉय ही विनर मिलेंगे। दोस्तों सच बताऊं तो जब ये सीजन शुरू हुई थी तो मुझे लगा था कि अंजना या फिर अनन्या में से कोई एक इस शो की विनर बनेगी, बट ऐसा नहीं हुआ। पर कोई बात नहीं, हमारे शो के नए विनर मिल चुके हैं तो उनको सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेसन वैभव को। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए।